एक दूसरे पर सवाल भी बहुत उठा लिये, प्रेस के तीखे सवाल भी छेल लिये, लेकिन खत्रा अभी भी टला नहीं है, क्योंकि अपनी उंगलियों पर खत्रे से खिलाने वाले तो आज इस महले में आए हैं, मैं रोहित छेटी का अपने इस महले में हार्देख स्वागत करता हूँ, रोहित, मेरे ये पाँच फाइनल खिलाडी, अब आपके एक्शन भरे सवालों का सामना करेंगे, चुरू करें क्या-क्या इलजाम हैं, जब प्रेस आई थी, आपने अपनी इमेज बचाने के लिए, बहुत आसानी से मनारा और विक्की को खाई में ढगेल दिय एक बात बता हिये, लड़कियों से हससकर बात करना विक्की के आदत हो सकती है, तो फिर लड़कों से हससकर बात करना मनारा के आदत नहीं हो सकती है मुझे ऐसा लगा कि कही न कही वो चिड़ाना था जो मुझे महसूस हूँ और उस वज़े से कही न कही मैं इमोशनली बहुत डिस्बालेंस हो गी ती और मैं हर चीज में मुझे लगता था विकी गलत कर रहा है हाईईवेस अगर हो जी 12 और 13 हuff aged जो अनकिता नजर आई है वो अनकिता कोई और-इंकिता थी जिसने यह काया था कि मैं दिल से कहलती हूँ औ फिर वो सिर्फ दिमाग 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 और सिर्फ दिमागी नजर आया मैं इतनी जादा इमोशनली मेरा बहुत सब्सक्राइब मेरा सबसे लोएस्ट था और मैं कही ना कही बहुत हर्ती क्योंकि विक्की का सपोर्ट मेरे पास उस ताइम नहीं था कही ना कही उसमें I think you know मेरा ही नाम खर आपको यह नहीं लगा कि कही कही आपने जैसे मैंने भी दे अचारा किया विच वाइक जोग आपने उसकी दजी आप आप आके बैठी और आपने कहा आप ने कहा आगया देख लो टेलिविजिन पर यही है मेरा हस्बेंड अपको लगता हो सही था सब मेरा वो बहुत फ़न वे में चल रहा था और और वहीं आपको बताते हो विकी का अंकिता मैं भी सुरिफ होस्त नहीं डिरेक्टर भी हूँ अंकिता कितने दिन हो गया आपको इस गर में 103 एक सो तीन दिन में आपने यह नहीं समझा बिग बॉस सिर्फ गेम के लिए नहीं होता है बिग बॉस आप सब के अंदर की रियल पस्नालिटी निकालने के लिए कॉन कंसी अंकिता रियल है वो जिसे हम 12 हफते तक देख रहे थे या यह अंकिता जो पिछले कुछ हफतों से नजर आ रही है